आज बना रहे हैं सेवई, नमकीन सेवई, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती हैं और झटपट बन जाती हैं। 10 से 15 मिनट में ये नाश्ता बनकर के तैयार हो जाता है। बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बनकर के तैयार होता है और झटपट बनने वाला नाश्ता है। तो आप एक बार ज़रूर बना करके देखें नमकीन सेवई। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं नमकीन सेवई को। नमकीन सेवई बनाने के लिए एक कप सेवई ली है। रोस्टेड सेवई है जो कि मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं। सेवई को उबाल लेंगे। सेवई को उबालने के लिए गैस पर एक भगोने में पानी रखेंगे। पानी जब उबल जाएगा तब इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून ऑयल। ऑयल डालने के बाद अच्छे से पानी में जब उबाला जाएगा, पानी में अच्छे से उबाल आ गया है तो आप सेवई को डाल देंगे। सेवई को उबलने में करीब चार पाँच मिनट लगेंगे। तब तक सब्जियां काट लेते हैं। दो टमाटर हैं, हरी मिर्च है, उबला हुआ आलू है, पनीर है, मटर है। सब्जियां आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं या आपको जो सब्ज़ी पसंद नहीं है वो ना डालें। सेवई को बीच बीच में चलाते रहेंगे। छोटे छोटे पीस में टमाटर को कट कर लेंगे इस तरीके से। टमाटर को काट लिया है, देख सकते हैं आप। अब इसी तरीके से आलू को भी छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। आलू भी आप देख सकते हैं कट गया है। आलू को भी चॉप कर लिया है। तो हरी मिर्च को स्लिट करके डालेंगे जिससे कि आप उसको अलग से निकाल सकें और हरी मिर्च का फ्लेवर जो है वो पूरे सेवई में आ जाएगा। कभी-कभी हरी मिर्च बहुत तीखी होती है तो मुंह का टेस्ट खराब कर देती है, इसलिए हरी मिर्च को स्लिट करके डालेंगे जिससे कि आप उसको अलग से निकाल सकें। नहीं तो आप चॉप करके छोटे-छोटे पीस में हरी मिर्च को डाल सकते हैं। थोड़े से धनिए को काट लेंगे। सेवई में डालने के लिए नींबू का रस चाहिए तो नींबू को भी काट करके रख लेंगे। आप देख सकते हैं सभी सब्जियां फटाफट कट गई हैं। अब सेवई को देख लेते हैं सेवई उबली हैं या नहीं। चम्मच में सेवई को लेकर के देखें और उसको हाथ से दबाएं। अगर सेवई अच्छे से दब रही है यानी कि सेवई उबल गई हैं। सेवई को एक छलनी में छान लेंगे। सादा पानी से धोकर के सेवई को छलनी में ही रखा रहने देंगे जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो सब निचोड़ जाएगा। सेवई बनाने के लिए गैस पर एक फ्राई पैन रखेंगे। फ्राई पैन में डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब राई।
आप देख सकते हैं राई चटकने लगी है। अब कढ़ाई में डाल देंगे टमाटर और साथ में डालेंगे हरी मिर्च। आप साथ में करी पत्ते भी डाल सकते हैं अगर डालना चाहें तो। टमाटर को थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। साथ में इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। अगर मटर उबली हुई नहीं ली है या फ्रोज़न मटर नहीं ली है तो आप इस टाइम पर टमाटर के साथ ही मटर को डाल दें और मटर को ढक करके सॉफ्ट होने तक पका लें। इस तरीके से ढक करके टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, एकदम गलाना नहीं है टमाटर को कि बिल्कुल हलवे जैसा हो जाए, वैसा नहीं करना है। टमाटर को बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाना है। अब टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे आलू। आप सब्जियों को अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आलू को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस को मीडियम हीट पर रखा हुआ है। आलू अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसमें डाल देंगे पनीर। करीब वन थर्ड कप पनीर है और वन थर्ड कप के करीब ही फ्रोज़न मटर है। फ्रोज़न मटर कैसे बनाई जाती है, फ्रोज़न मटर की अगर रेसिपी देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। सभी सब्जियों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे सेवई। सेवई को मिक्स करेंगे। देखिए कितनी जल्दी नाश्ता बन करके तैयार हो रहा है। हमने थोड़ा नमक पहले डाला था और टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नमक अब डालेंगे। करीब हाफ टी स्पून क्रश की हुई काली मिर्च डालेंगे इसमें। फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करके सेवई को एक मिनट के लिए ढक करके पकाएंगे, जिससे कि सभी मसाले और सब्जियों का फ्लेवर एक दूसरे में मिक्स हो जाए। इस तरीके से सेवई तैयार हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नींबू का रस। नींबू अपने टेस्ट के अनुसार इसमें डाल सकते हैं, जितना आपको खट्टापन पसंद हो। नींबू को भी सेवई में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। लास्ट में डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं कितनी झटपट नमकीन सेवई बनकर के तैयार हो गई, वेजिटेबल सेवई बनकर के तैयार हो गई हैं। अब गर्मा गर्म सेवई को सर्व करेंगे और बहुत ही झटपट ये नाश्ता बनकर के तैयार हो जाता है, आप देख सकते हैं। और देखिए कितनी अच्छी सेवई बनकर के तैयार हुई हैं। गर्मा गर्म सेवई को सर्व करेंगे, ये देखिए। और देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आया है सेवई का। बहुत ही टेस्टी सेवई बनकर के तैयार हुई हैं। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें इस तरीके से। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया और डाल देंगे गार्निशिंग के लिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी ही नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।